आए हो फिर गंदा वाला गोल्डन ले आए हो।
जो मेरे को थोड़ी था गोल्डन ही देगा ना गोल्डन लिखा है इसमें।
आप उसको बोलो ना कि हमें
हो रहा है मम्मी डीजे बंद हो रहा है मम्मी। हमारा दुख हो रहा है नैन्सी दुख हो रहा है।
आज हम बनाने वाले हैं बड़ा स्पंजी सा ढोकला जिसके लिए मैंने ये बाउल ले लिया है। हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे, फिट एंड फाइन होंगे। तो मैं आज फिर से आ गई हूँ एक नए ब्लॉग के साथ आपके सामने। तो आज मैं बनाने वाली हूँ ढोकला, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही स्पंजी और बहुत ही लाजवाब ढोकला। तो इसके लिए मैंने यहाँ लिया एक कप बेसन, जिसको मैं अच्छे से छान रही हूँ ताकि उसमें कोई भी लम्स ना पड़े। और देखो ये घुटले घुटले से पड़ जाते हैं, इनको भी फोड़ लिया है मैंने चम्मच से। और ये देखो फाइन सा बेसन हमें मिल गया है। तो इससे जो हमारा ढोकला है वो बहुत ही अच्छा बनेगा। तो यहाँ मैंने इसमें ले लिया है आधा चम्मच से थोड़ा सा कम बेकिंग सोडा, जिसे खाने वाला सोडा भी कहते हैं, आधा चम्मच नमक, थोड़ी सी हल्दी और मैंने इसमें लिए एक चम्मच छोटी वाली चीनी। तो इनसे जो चीनी डालेंगे ना, इससे हमारा जो ढोकला है बहुत ढोकला बहुत ही अच्छा जालीदार बन के तैयार होगा और सुपर सॉफ्ट बनेगा। बहुत ही अच्छे से सब चीज़ों को मिला लेंगे और धीरे धीरे इसमें पानी ऐड करते हुए इसका एक घोल सा तैयार करेंगे। तो देखो यहाँ मैं हाथ से ये कर रही हूँ क्योंकि मुझे लगता है ना हाथ से बहुत अच्छे से घोल तैयार होता है और बहुत अच्छे से फिटता है। तो देखो फटते फटते थोड़ा सा हो गया ना फ्लफी। तो यहाँ मुझे लग रहा था बेसन थोड़ा कम होता है ना कभी कभी किचन में काम करते हुए कि हाँ भाई आपको लगता है ये तो कम रहेगा तो और ले लो, तो वही मेरे साथ हुआ है। तो यहाँ मैंने आधा कप बेसन और ले लिया है, उसमें थोड़ी सी मैंने सूजी ऐड करी है और नमक और चीनी, बेकिंग सोडा और हल्दी थोड़ी सी और ऐड करी है और उनको भी मैंने छान के अच्छे से ले लिया है। फिर इसका मैं अच्छे से ना एक घोल तैयार करूँगी। ये देखो इसको मैंने अच्छे से छान लिया ना, यहाँ देखो मैं आपको बता रही थी, तो ये छान लिया है और इसमें धीरे धीरे ऐड करते हुए पानी हम इसका एक घोल तैयार करेंगे। चीनी भी यहाँ मैंने डाल दी है। तो देखो अब अच्छे से हम इसमें पानी डालते जाएंगे और इसका ना एक ना ज़्यादा थिक ना ज़्यादा पतला इसका घोल तैयार करेंगे। बिल्कुल बहुत ही अच्छा सा ये देखो फैटते फैटते ये घोल हमारा तैयार हो गया है और इसको ढक के मैं 10 मिनट के लिए अलग रख दूंगी। और आज मैं बनाऊंगी इसमें इडली वाले कुकर में। और इसमें मैंने ले लिया दो ग्लास, ये जो दो कप पानी ले लिया है, इसमें ये छोटी सी मैंने प्लेट रख दी है, हलवा प्लेट बोलते हैं हम इसे, और मैंने उसको गैस पे चढ़ा दिया ताकि इसमें स्टीम बन जाए। तो इस घोल को रखे हुए ना दस मिनट हो गई है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ ये इनो का पैकेट, तो ये छोटा वाला डाल रही हूँ, इससे अंदाज़ा सही रहता है। और एक डालूंगी मैं नींबू, तो नींबू से और इनो डालने से हमारे जो जो ढोकले का टेक्सचर ना बहुत ही अच्छा आएगा और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगेगा। और ये जो खट्टा मीठा नमकीन ढोकला बन के तैयार होता है ना, ये हमारे घर में हम सबको पसंद है, बहुत ही पसंद आता है। और यहाँ मैं देख रही हूँ कोई बीज वीज तो नहीं आ गया है नींबू का, अच्छे से चेक कर रही हूँ। और ये तुरंत मैंने देखो फेंट लिया है नींबू और इनो डालते। और मैंने ना जिसमें मैं बनाऊँगी केक का टिन, उसको ग्रीस करके पहले ही रख लिया था क्योंकि ये काम है ना बहुत ही फटाफट करना होता है। वहाँ स्टीम बन चुकी है कुकर में, जो इडली का कुकर है। और यहाँ मैंने पूरे घोल को देखो इसमें डाल दिया केक के टिन में, जिसे मैंने पहले ही घी से ग्रीस करके रखा था, आप तेल से भी ग्रीस कर सकते हैं। और यहाँ से एक दो बार मैं ऐसे टैप करूँगी ताकि अच्छे से सेट हो जाए। और इसको मैंने रख दिया है गैस पे कुकर में और इसको हम पंद्रह मिनट बाद में चेक करेंगे। और यहाँ हम तैयार कर लेते हैं अपना तड़का। तो तड़के में मैंने फ्राई पैन ले लिया, रिफाइंड ऑयल डाला है और यहाँ डाल दिया मैंने राई के दाने, ये चटक जाएंगे। तो इसमें मैंने डाली है थोड़ी सी हींग, हींग से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है ढोकले में। और यहाँ मैंने ये मोटी वाली मिर्चें लिए जिन्हें मैंने ना थोड़े बस एक हाथ के बीज रखे, बाकी सबके फेंक दिए और इसे अच्छे से तड़कने देंगे। तड़कते वक्त ना इसके बीज बहुत उड़ते हैं तो मैंने ढक के रख दिया। अब ये ढक के रखने के बाद में इसमें ना अच्छे से मिक्स करके इसमें मैं डेढ़ ग्लास ये पानी करूँगी, डेढ़ कप, क्योंकि इसकी हम ये तड़का ना चाशनी से मीठी मीठी बना के तैयार करेंगे, खट्टी मीठी नमकीन वाली। और इसमें मैंने तीन से चार चम्मच चीनी डाल दी है। तो देखो यहाँ हमारा तड़का बिल्कुल तैयार हो गया है। और इसमें मैंने कड़ी पत्ता डालना भूल गई थी, था नहीं, बच्चे सुनते नहीं हैं, तो फिर लेके आए तो मैंने अलग से ना ये तड़के वाला पैन लिया, इसमें कड़ी पत्ते डाले हैं। और ये देखो जल्दी जल्दी के चक्कर में मैंने मेरा कड़ी पत्ता जल गया है। अब इन लोगों को तो समझ में आता नहीं है, मेरे को जल्दी जल्दी काम करना होता है, आप लोगों के साथ भी ऐसा ही होता होगा। तो ये तड़का बिल्कुल तैयार हो गया है। इस तड़के को हम लगाएंगे हमारे ढोकले पे। चाशनी बन गई है, देखो चीनी बिल्कुल ही पिघल गई है। तो इसमें मैंने एक नींबू और ऐड कर दिया है। तो ये हो गई ना खट्टी मीठी सी हमारा तड़का तैयार। तो इसको ही हम हमारे ढोकले पे डालेंगे। अब जल्दी से हमारे ढोकले को रखे हुए हाँ दस से बारह मिनट हो गए हैं, मैं चेक कर लेती हूँ। पंद्रह मिनट बाद में मैंने ढोकला चेक करा तो देखिए ढोकला बिल्कुल बन के तैयार है। अभी आपको मैं दिखाती हूँ। तो देखो चक्कू मैं इसमें डाल के देख रही हूँ और बिल्कुल क्लीन चक्कू निकल रहा है, तो इसका मतलब है हमारा ढोकला बन के रेडी हो गया है। तो मैं अपने हस्बैंड की मदद ले रही हूँ उसे निकालने में, क्योंकि ये बहुत ही गर्म है और वो सावधानी से निकाल रहे हैं, क्योंकि हाथ जल भी सकता है ना किचन में काम करते वक्त, तो यही ट्रेजेडी हमारे साथ होती रहती है। तो देखो यहाँ हमने निकाल लिया इसे, अब इसे हम इसमें से निकाल रहे हैं, ये जो केक का टीन है इसमें से।
ये जद्दोजहद हो रखी है।
हाँ। थोड़ा सा इसमें लग गया है, अदरवाइज ओके।
तो ढोकला बन के हमारा तैयार हो गया है। देखो लुक वाइज भी बहुत अच्छा लग रहा है। और यहाँ ये पिज़्ज़ा कटर से हम इसके पीस कर रहे हैं, तो काटने में ही आपको लग रहा होगा ना ये कितना सॉफ्ट बना है। और यहाँ पे मैंने तड़का भी इसके ऊपर डाल दिया है। अगर आपके पास टाइम है ना दोस्तों तो इसे दो से तीन घंटे के लिए छोड़ दो, तो इसमें ना अच्छे से ये जो तड़का की जो चाशनी हमने बनाई ना, तड़का बनाया, ये अंदर तक रम जाएगी और बहुत ही जूसी आपका ढोकला बन के तैयार होगा। तो अभी तो यहाँ तो ना इसको देख के बस मन नहीं मान रहा था और ऐसा लग रहा था बस जल्दी से खा लो। तो यहाँ बिल्कुल तैयार हो गया है। पूर्णिमा ने इस पर जो हरा धनिया भी अच्छे से डेकोरेट कर दिया।
तो इसे हम सर्व कर लेते हैं। ये देखिए, और ये जो थोड़ा सा ये लाल लाल दिख रहा है ना, ये शायद मेरी हल्दी की वजह से ऐसा कलर आया है। आ, मेरी हल्दी जो है मैंने घर में पीसी थी तो शायद उस वजह से। लेकिन ये बना बहुत टेस्टी था दोस्तों। ये देखो मैं आपको पास से तोड़ के भी दिखा रही हूँ, बहुत ही सॉफ्ट है और अभी गर्म है ना तो इसलिए बिल्कुल सॉफ्ट है। थोड़ी देर छोड़ देंगे तो सही हो जाएगा। ये देखो बहुत ही अच्छा, बहुत ही जालीदार हमारा ढोकला बन के तैयार हुआ है।
मेरा बच्चा ढोकला खावन
<laughs>
अच्छा लगे छे छे बोलते हैं ना।
हाँ छः छः लगा दो बस हर चीज़ में।
आज मेरे बच्चे की तबीयत ठीक नहीं है।
और ये क्या कर रहे हैं?
ये भी गुजराती है।
गुजराती खाना कितना
<laughs>
टेस्टी था ना?
बहुत टेस्टी था।
ओपी
आप बताइए कैसा है? आप बताइए कैसा है?
मैं खा लिया दो प्लेट।
क्या आयो फिर गंदा वाला गोल्डन ले आयो, मटेली के गोल्डन लाए हो, वो सुंदर ऐसा वाला गोल्डन नहीं लाए।
जो गोल्डन दे मेरे को थोड़ी सा गोल्डन ही देगा ना, गोल्डन लिखा है इसमें।
आप उसको बोलो ना कि हमें भाई अच्छा वाला गोल्डन चाहिए।
एक बार न्यूज़पेपर पे डबल कोट करके देखो।
अरे रुको, तुमको ऐसे रखो।
अच्छा तो लग रहा है।
वो वाला नहीं है बाबू, ये चमकीला वाला गोल्डन नहीं है।
तो इसमें हम वो डाल लेंगे स्पार्कल्स।
नहीं नहीं तो वो अच्छा गोल्डन आता है,
ये भी अच्छा लग रहा है।
मेटेलिक गोल्डन है ये। पास चलो बीच में भी तो करो।
क्यों शीशा नहीं लगाएँगी?
तो फिर अभी तो कर दो।
क्यों करूँ जब शीशा लगना है तो क्यों वेस्ट
अरे यार एक मैं तो कर दो।
अरे यार कर दो ना।
ये वेस्ट कराते हैं माँ बेटी दोनों।
ऐसे इतने समय क्या वेस्ट हो रहा है ये?
उन्हें क्या पता चीज की वैल्यू।
चीज की वैल्यू।
ये हमारा डीआईवाई है। क्या है पुनो?
DIY।
तो यहाँ देखा ना आपने, हम दोनों हस्बैंड वाइफ का ना ऐसे ही चलता रहता है। आप लोगों के साथ भी ऐसा ही होता होगा जब आप हस्बैंड वाइफ कोई काम करते होंगे तो। तो यहाँ मैं डस्टिंग भी कर रही हूँ और यहाँ दिखा रही हूँ, देखो ये प्लेटें सूख गई है तो ये
क्या कर रहे हो मम्मी?
कर रही हूँ और ये देखो हमने डीआईवाई करा है, वीडियो में दिखाया था ना।
इनको मैंने यहाँ डेकोरेट किया है।
तो मैं आपको इसको यहाँ पे मैं ऐसे लगाती हूँ और ये हम लाए थे ना बंजारा मार्केट से,
ना बुरा ना देखो, ना बुरा सुनो, ना बुरा सुनो, ना बुरा बोलो, ना बुरा देखो।
तो इसके अंदर हम इसको यूँ रख देते हैं। तो ये मैंने तीन प्लेटें बनाई हैं ऐसी, ये देखो।
तीन प्लेट है, पास से जाके देखो तो पता लगता है कि ये <laughs> प्लेट है वरना मम्मी ऐसे।
हाँ, ये देखो ऐसे गोल्डन कलर की है ये।
और इनके ऊपर बुद्धा जी रख दो तो पता नहीं चलता।
और इसके ना नीचे हमने ये बेस दे दिया तो बहुत सुंदर, बहुत सुंदर लगती है ये।
अगर इन पे, अगर इन पे बुद्धा जी रख दो तो, है ना मम्मी?
ये देखो इन पे हमने गोल्डन कलर का वो करा है, क्या करा है, स्प्रे पेंट।
एंड ऐसे इसको कर दो। मम्मा आपको दिखा देते हैं।
तो ये थोड़ा सा सरफ लेके ना मैं इसमें ये ग्रीन वाले जूने में इसको रगड़ रही हूँ ताकि वाइट ही रहता है ना फिर।
तो यहाँ ना मैं ऐसे थोड़ा सा ना डिश वॉश डालकर और इसको क्लीन कर रही हूँ, क्योंकि ये वाइट है ना तो ये बहुत जल्दी गंदा हो जाता है क्योंकि सबके हाथ रखते रहते हैं। तो यहाँ मैं इसको बिल्कुल क्लीन कर लूँगी साफ़ सुथरा सा।
जाने के लिए तैयार हो रही है। यहाँ पे देखो मम्मी को। और दीदी वहाँ पे तैयार हो रही है। दीदी हेलो बोलो। मम्मी।
मैं बाथरूम में तैयार हो रही हूँ।
ये बात
अभी इवनिंग हो गया है, मतलब रात ही हो रही है, रात के बज रहे हैं सेवन थर्टी और हमको शादी में जाना है, तो हम रेडी हो रहे हैं यहाँ पर।
और मम्मी देखो शीशा लगा के एक तरफ़।
मम्मी को दूर से दिखता नहीं है और मुझे बाथरूम वाले शीशे तो सही दिखता है।
हाँ मैं क्योंकि बात बात पे ये वाला आ जाता हूँ यहाँ पे। दीदी मेरे को आने दो। तो दीदी परेशान हो गई आज। मैं भी रेडी हो चुका हूँ और इन इसने मेरे को परेशान कर दिया। बार बार गले में टच हो जा रहा है, टच हो जा रहा है। और आप लोग मेरी वॉच बताइए कैसी लग रही है हुई तीन फिंगर तीन फिंगर और और यहाँ पे हम मम्मी का बहुत सारे गिफ्ट दिखाती है। कल का प्लान को एकदम पोपट हुआ कल को। मम्मी का बहुत सारे गिफ्ट बिना पोपट का। मगर इस केक ने भी पोपट किया। और पता है आज क्या चीज़ हुई? आज केक ही गिर गया। इतना मज़ा आ गया मेरे को कि वो केक ही गिर गया। मैं अभी भी पेट खराब है। जब भी मैं शादी में जाऊँगा। देखो मम्मा, बाल सारा बाल को नहीं हो रहे। देखो मम्मा ये रही। और ये रहे हम प्यारी सी सुंदर बाबू। तो अभी हम मिलते हैं आपको शादी में। शादी शादी S H A D I.
तो यहाँ हमने शादी में एंट्री कर ली है और ये इस जगह पे ना मैं खाने वाले बुफे में घूम रही हूँ और मेरा पैर अभी सही नहीं है और ये बहुत उबड़ खाबड़ जगह हो रही थी और यहाँ हम फ़ोटो भी क्लिक करा रहे हैं। मेरे इंस्टा पे भी मैंने रील बनाई है तो आप जाके चेक कर सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है और सेम नाम ही है yogpriya simplicity. तो यहाँ वो मेरी फ़ोटो क्लिक कर रहे हैं और बच्चे डांस कर रहे हैं, बहुत इंजॉय कर रहे हैं। तो यहाँ ब्राइड और ग्रूम का कपल डांस है, ये देखिए। और ये जो वाइट लहंगे में है ये ग्रूम की बहन है, इनकी भी वन मंथ पहले शादी हुई थी। और ये बड़े भाई हैं जो दूसरी तरफ डांस कर रहे हैं। तो यहाँ इनका फैमिली डांस हो रहा है हस्बैंड एंड डॉटर। यहाँ पे चारों बच्चे फुल एंजॉय में हैं, तनु वीन सब मतलब पूरा एंजॉय कर रहे हैं, पूर्णिमा वगैरह सब। और यहाँ पे पूरा पार्टी मूड बना हुआ है, सबको किसी को भी ठंड नहीं लग रही है। और वैसे रात की मैं आपको बता दूँ बारह बज रहे हैं और सब बहुत इंजॉय कर रहे हैं, ठीक है ना। तो आज का वीडियो यहीं तक था। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और भाई शेयर कर दो, जगह जगह बांट दो, ताकि मैं आपकी वजह से आगे जा सकूँ और मेरा चैनल ग्रो कर सके और हम अच्छे अच्छे वीडियो बनाएं, ठीक है। और बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल मत भूलना, ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और आप जल्दी से उसे वॉच कर लो और मुझे सपोर्ट दो। ओके फ्रेंड, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.